Hello and welcome back to my channel, welcome back to Maa Kali Tarot Anirban channel. इस टाइम पे खास करके लेट नाइट पे क्यों आया हूँ? ऑफ कोर्स आपके और आपके पर्सन की Current Feelings लेके आया हूँ। देख लूँगा आपके पर्सन इस टाइम पे क्या फीलिंग्स कैरी कर रहे, क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में। ये आपके पास्ट पर्सन, प्रेजेंट पर्सन हो सकते हैं, क्रश हो सकते हैं, जिस पर्सन के बारे में आप सोच रहे हो वो ये पर्सन हो सकता है। कलेक्टिवली ये Reading को आप एक्सेप्ट कीजिए, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो हूबहू आपके साथ रेजोनेट करेंगे, कर सकता है। ओपन माइंड से Reading को देखिएगा। मेरा कहने का मतलब है कि अगर आपको यूनिवर्स इस वीडियो के सामने लेके आए हैं, इसका कोई ना तो कोई वजह ज़रूर होगा। तो बिना देर करते हुए let's get started. आप सभी लोग ये Reading को देख सकते हो, Timeless है तो जब भी देखोगे तब भी एप्लीकेबल हो जाएगा। मैं प्राइवेट Reading वगैरह नहीं करता हूँ, सो मैं आपको कभी कॉल मैसेज नहीं करूँगा, क्योंकि वन एंड वन कंसल्टेशंस मैं नहीं करता हूँ, ना ही मैं कोई चीज़ों को सेल करता हूँ। सो यूट्यूब में अवेलेबल हूँ तो यूट्यूब फॉलो कीजिएगा एंड लाइव स्ट्रीमिंग भी अटेंड कीजिएगा। Let's see इस टाइम पे आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, क्या है उनके दिल का ख्याल। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, आपके पर्सन, मेरे यूट्यूब के जो व्यूअर्स है उनके पर्सन क्या सोच रहे हैं। नाइन ऑफ वंड्स, यूट्यूब के पर्सन एंड यूट्यूब में जो देख रहे हैं उनके व्यूअर्स के फोर ऑफ कप्स। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन और आपके बीच में एक मोनोटोनस चीजें हो रहा है, लाइक बात हो रहा है, चीजें अच्छा हो रहा है, बट अंदर ही अंदर आप दोनों ही बहुत अकेले महसूस कर रहे हो, लाइक बहुत अकेले हो आप दोनों, अकेलापन है। मुझे एक स्लाइटली ऐसा लग रहा है कि आपके दर्द को ये समझ नहीं पा रहे या फिर आप इनको समझ नहीं पा रहे हो, दोनों ही दोनों के तरीके से वाकिफ नहीं है। लाइक आप जिस तरीके से अपने लाइफ को लीड कर रहे हो वो पर्सन उसके बारे में वाकिफ नहीं है, और ये भी जिस तरीके से स्ट्रगल कर रहे हो उसके बारे में भी आपको कुछ पता नहीं है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इस पर्सन के बारे में सोच के सैड फील कर रहे हो, वो भी आपके बारे में सोच के सैड फील कर रहे, दोनों अकेले हो, दोनों काइंड ऑफ चाहते हो कि एक दूसरे के लाइफ में आप रहेंगे, but due to any reason, हो सकता है कि वर्क, हो सकता है कि लाइफस्टाइल, आप दोनों एक साथ नहीं हो पा रहे हो। मुझे ये भी लग रहा है यहाँ पे एक ईगो फाइट चल रहा है। हो सकता है कि आप एक टॉरस वर्गो के कैप्रिकॉर्न के साथ डील कर रहे हो, हो सकता है आप एक एरीज लियो सेजिटेरियस के साथ डील कर रहे हो, हो सकता है कि आप एक कैंसर स्कॉर्पियो स्पाइसेस के साथ डील कर रहे हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि रिलेशनशिप में आप एफर्ट्स दे रहे हो और एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपके पर्सन आपको समझेंगे, आपके पर्सन फाइनली कुछ करेंगे। आप हमेशा आपके पर्सन के लिए रेडी रह रहे हो कि वो नेक्स्ट एक्शंस लेंगे लेंगे लेंगे, एंड वो नेक्स्ट एक्शंस नहीं ले रहे। मुझे ये भी लग रहा है कि आप फ्रस्ट्रेटेड हो because आपके पर्सन अभी तक कोई कॉल मैसेज नहीं किया, अभी तक विश नहीं किया, अभी तक वो एक्सप्रेस नहीं किया, या फिर ऐसा है कि आप दोनों खुश हो बट अंदर ही अंदर अपने गम को छुपा रहे हो। I think मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको पता है कौन सी चीज़ें हो सकता है, कौन सी चीज़ें नहीं हो सकता है, उनके बावजूद भी आप और आपके पर्सन कुछ सेम चीज़ करते जा रहे हो। लाइक आप दोनों के बीच में जो एम्प्टीनेस है, जो अकेलापन है, जो लोनलीनेस है, उसको हटाने का काम नहीं कर रहे हो। रैदर आप कोशिश कर रहे हो कैसे आपके पर्सन बदल सकता है और आपके पर्सन कोशिश कर रहे हैं कि आप कैसे बदल सकते हो। यहाँ पे आप में से दोनों ही बदलना नहीं चाहते हो, आप में से दोनों ही बदलना नहीं चाहते हो और आप में से दोनों ही नहीं बदलोगे। रैदर सिचुएशन से बाहर आओ। लाइक आपके सिचुएशंस खराब है, आप दोनों खराब नहीं हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि स्ट्रगलिंग पीरियड के वजह से आप दोनों एक साथ नहीं हो। जैसे जैसे पीरियड खत्म होगा वैसे काइंड ऑफ आप दोनों एक साथ होंगे। आपके पर्सन आपको मिस करे, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो सैड है, डिप्रेस्ड है, because इस टाइम पे शायद वो आपके पास नहीं है, ये सोच के वो सैड है। Let's see आपके पर्सन के हिडन इंटेंशन क्या है। Seven of pentacles, आपके पर्सन के हिडन इंटेंशंस क्या है। King of pentacles, temperance. मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन आपको लेके एक डिसीशंस लेंगे, मदद करने के डिसीशंस लेंगे, आपके साथ रहने के डिसीशंस लेंगे। बट the thing is, कहीं ना कहीं आपके पर्सन को पता है कि उनके लिमिट्स क्या है और कहीं ना कहीं आपके पर्सन को अच्छे तरीके से पता है कि वो क्या कर सकता है। सो the temperance means कि उनके वो कुछ आपको बोले हैं, शो किए हैं, कुछ दिखाए हैं, जैसे कि वादा किए हैं, बट उनको पता है उनके सिचुएशंस में कुछ ऐसे काम हैं जो सिर्फ वो बोले हैं, वादा किए हैं, बट वो नहीं कर सकता है। बट कुछ हद तक वो खुद को पुश करके आपके करीब आ सकता है। तो उनको ऐसा लग रहा है कि इस टाइम पे शायद शादी पॉसिबल नहीं है, इस टाइम पे शायद आप लोग लिव इन नहीं कर सकते, इस टाइम पे शायद आप लोग एक साथ नहीं रह सकते, बट इस टाइम पे भले वो एक दिन के लिए ही सही, 2 दिन के लिए ही सही, बट आपके साथ वो रहना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में आप हो और वो जैसे तैसे करके आपको हौसला बढ़ाना चाहते हैं। वो आपको बोल रहे हैं कि भले आप लोग शादी नहीं कर रहे बट फिर भी हम लोग एक साथ हैं। मुझे ये भी लग रहा है कि ये एक मैरिड पर्सन है, हो सकता है कि ये एक डिवोर्स पर्सन है, हो सकता है कि ये एक सेपरेटेड है, लाइक ये पर्सन इनके एक्स वाइफ के साथ सेपरेटेड है, बट ये पर्सन अपने दिल से आपको प्यार करता है। I think ये वेल्दी पर्सन है। I think ये अपनी लाइफ में काम को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं, ये बहुत बिजी रहते हैं, बिजनेस पर्सन हो सकता है, रिनाउंड पर्सन हो सकता है, इंडस्ट्रियलिस्ट हो सकता है, या फिर इनके फैमिली बिजनेस हो सकता है। बट ये अपने बिजी स्केड्यूल में से भी टाइम निकल के ये आपके सामने आना चाहते हैं। मुझे ये भी लग रहा है कि इनके दिमाग में एक ऐसा ख्याल भी है कि एक कि एक टाइम ऐसा आएगा जब आप लोग सीक्रेटली लिविंग करेंगे, सीक्रेटली मैरिज का डिसीजंस लेंगे, सीक्रेटली एक साथ रहना स्टार्ट करेंगे, एक दूसरे की रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेंगे। मुझे ये भी लग रहा है कि भले आपको ये समाज के सामने एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, बट उनके अंदर आप ऑलरेडी हो। मुझे ये लग रहा है कि आपके पर्सन आपको ऑलरेडी हस्बैंड या फिर वाइफ कंसिडर किए हैं और आपके हस्बैंड आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, ये रिलेशनशिप एक ऐसे स्टेज है जो शायद ये एक मिडिल हाफ पे ये रिलेशनशिप के स्टेज है। मतलब हो सकता है 2-3 महीना हुआ है, 2-3 साल हुआ है, 6 साल हो चुका है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि रिलेशनशिप एक ऐसे जगह पे आया है जहाँ पे आपको भी पता है कि क्या हो सकता है और कितना आप बदल सकते हो, कितना आगे सामने वाले पर्सन बदल सकता है। तो दोनों ही दोनों को बहुत अच्छे तरीके से जानते हो एंड दोनों ही बहुत दिनों से देख रहे हो। मतलब कोई पर्सन के बारे में आपको एक अंदाजा है, तो ये पर्सन को भी पता है कि आप कौन हो, किस तरीके से आप आ रहे हो, अपने किस तरीके से आप अपने पास्ट को डील किए हो, किस तरीके से आप अपने प्रेजेंट को डील कर रहे हो। तो मुझे ये भी लग रहा है कि ये आपके साथ फ्यूचरिस्टिक है, लाइक ये दिल से चाहते हैं कि आपके साथ ये रहेंगे, ये आपके साथ फ्यूचर में आगे बढ़ना चाहते हैं, ये आपके साथ बड़े होना चाहते हैं, ये आपके साथ ग्रो करना चाहते हैं। एट the same time ये एक सीक्रेट मैरिज का भी सपना देख रहा है। काइंड ऑफ ये मन ही मन आपको बहुत अपना मानते हैं, बट अभी तक शायद सेपरेटेड हो, अभी तक शायद बात नहीं हुआ है, बट उनके दिमाग में चल रहा है कुछ चीज। Let's see कि उनके नेक्स्ट एक्शंस क्या रहेगा इस टाइम पे, आपके पर्सन क्या एक्शंस लेंगे इस टाइम पे।
The empress, इसका मतलब है कि ये पर्सन आपके लिए कुछ स्पेशल सरप्राइजेस देंगे, ये पर्सन आपको स्पेशल फील करवाएंगे, प्रपोज कर सकते हैं, शादी के प्रपोजल दे सकते हैं, रिकंसिलिएशन हो सकता है। एम्प्रेस का मतलब क्या है? माता का आशीर्वाद। अगर kali माँ से आप प्रे कर रहे हो, डिवाइन से प्रे कर रहे हो, मैनिफेस्टेशंस वर्क कर रहे हैं, तो नेक्स्ट एक्शंस ये पर्सन अपना दिल का बात कहेंगे, ये पर्सन आपको स्पेशल फील करवाएंगे, ये पर्सन आपके साथ लॉन्ग टर्म फ्यूचर की तरफ जाएंगे। इनके नेक्स्ट एक्शन आप बता दे रहे हैं कि ये डिसाइड कर रहे हैं कि हाँ आप ही इनके बेटर हाफ हो, आप ही इनके फ्यूचर हो, आप ही इनके लाइफ हो, आपके सिवा ये किसी और को अपने लाइफ में नहीं सोच सकते हैं। The empress मतलब ऐसा भी हो सकता है कि ये आपके साथ दूसरी बार शादी करना चाहते हैं, ये आपको अपने घर में बुलाना चाहते हैं, ये आपको अपने लाइफ का डिवाइन फेमिनाइन बनाना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ये सरेंडर करेंगे, ये आपके सामने आके सब कुछ बोलेंगे कि ये कैसा फील करते हैं, ये क्या चाहते हैं, आप क्या चाहते हो, और ये आपको मदद करेंगे। मुझे ये भी लग रहा है कि ये आपके चाइल्ड के पिता बनना चाहते हैं, ये चाहते हैं कि आपके साथ एक बहुत अच्छे हैप्पी फैमिली बनाए। मुझे ये भी लग रहा है कि आप दोनों कोई पेट अडॉप्ट करने वाले हो, या फिर ये बोलेंगे कि चलो एक पेट अडॉप्ट करते हैं, या फिर एडॉप्टेशंस की बात भी ये चल रहा है। यहाँ पे मदरहुड का बात है, यहाँ पे इंटीमेसी, सेक्सुअल इंटीमेसी का बात है, यहाँ पे एक दूसरे को बहुत अच्छे तरीके से जानने का बात है। और ये पर्सन नेक्स्ट इनका जो एक्शंस होगा ये सिर्फ आपको चाहते हैं, ये सब बोल देंगे कि ये क्या फील करते हैं, ये किस तरीके से आपको फील करते हैं। और आप दोनों के बीच में एक बहुत प्यारा सा सेक्सुअल इंटीमेसी है, ये स्पिरिचुअल इंटीमेसी भी आप बोल सकते हो, ये है। एंड ये पर्सन आपको पसंद करते हैं और ये पर्सन आपको इस साथ शादी करना चाहते हैं, या फिर ये पर्सन आपके साथ लिव इन करना चाहते हैं, ये पर्सन आपके साथ अपना जिंदगी बिताना चाहते हैं। The second card मुझे ऐसा लगता है the queen of swords, झगड़ा खत्म करेंगे ये पर्सन। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बहस में नहीं जाएंगे, ये साफ बोल देंगे कि ठीक है झगड़ा खत्म करो, बात करो, बात करके चीजों को सॉल्व करो। मुझे ये लग रहा है कि ये सच सुनना चाहते हैं और ये सच बोलना भी चाहते हैं। तो जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो रहा है, जो भी मिस इंफॉर्मेशन मिल रहा है, जो भी थर्ड पार्टी ने गलत काम करने के लिए सोचे, ये थर्ड पार्टी को कट ऑफ करेंगे, ये फैमिली पर्सन को कट ऑफ करें। कोई फीमेल फिगर है जो जिनको ये कट ऑफ करे, ये फीमेल दोस्त हो सकते हैं, फीमेल कजिन हो सकते हैं, जिनको ये कट ऑफ करेंगे, क्योंकि यही पर्सन की वजह से आप दोनों के रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हुआ था। ये इनके टॉक्सिक एक्स हो सकता है, टॉक्सिक पास्ट हो सकता है, जो ये खत्म करेंगे। एंड उसके बाद नाइट ऑफ पेंटिकल्स, मतलब ये साफ साफ आपके करीब आ रहे हैं, slow but steady win the race. मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन डिफरेंट स्टेट में रह रहे हैं या फिर आपके साथ बहुत ज़्यादा मिलते नहीं है, बहुत स्लो मूविंग एनर्जी है, बट ये पर्सन आपके साथ एक लॉन्ग टर्म स्टेडी रिलेशनशिप में जाना चाहेंगे। मुझे ये लग रहा है कि ये पर्सन हर हाल पे रिलेशनशिप को बचाएंगे, ये पर्सन लॉयल है, ट्रस्टवर्दी है, ये खुद को प्रूव करेंगे, ये आपको भरोसा दिलाएंगे एंड डेफिनेटली आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे। मुझे ये भी लग रहा है कि आप दोनों मिलके कुछ काम करने के लिए सोचेंगे या फिर घर में शिफ्ट करने के लिए सोचेंगे या फिर कोई वैकेशंस के लिए सोचेंगे। लाइक ये एक लॉन्ग टर्म वैकेशंस रहेगा, मतलब हो सकता है कि विंटर में आप जा रहे हो और अभी से ये प्लान करना स्टार्ट करेंगे। मुझे ये लग रहा है कि ये साफ कुछ प्लानिंग करेंगे। अब डिवाइन को मैं पूछूंगा कि डिवाइन आप दोनों के लिए क्या एडवाइस इस टाइम पे दे रहे हैं, डिवाइन आप दोनों के लिए क्या सिंगल एडवाइस इस टाइम पे दे रहे हैं। और डिवाइन आप दोनों को बोल रहे हैं कि हेरोफेंट, कहीं ना कहीं आप दोनों का शादी तय है, कहीं ना कहीं डिवाइन ने आप दोनों को मिलाए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आप भी स्पिरिचुअली ब्लेस्ड हो और आपके पर्सन भी स्पिरिचुअली ब्लेस्ड है, भले ये आपके ट्विन हो, भले ये आपके सोलमेट हो, बट कहीं ना कहीं आप एक दूसरे के साथ सोलफुली कनेक्टेड हो, सोल कॉन्ट्रैक्ट है और ये सोल कॉन्ट्रैक्ट कभी नहीं टूटेंगे। The hierophant का मतलब क्या है कि फैमिली एक इंपॉर्टेंट है, जितना ज़्यादा आप इनको रेस्पेक्ट करेंगे, इनके फैमिली को रेस्पेक्ट करेंगे, उतना ज़्यादा आपको ये पसंद करेंगे। मुझे ये भी लग रहा है कि हो सकता है कि ये रिलेशनशिप शायद समाज में एक्सेप्टेड नहीं है, हो सकता है कि आप एक मैरिड पर्सन को प्यार करते हो या फिर हो सकता है कि आप भी मैरिड हो, ये भी मैरिड है, हो सकता है आपसे ये बड़े हैं, जो भी है, चाहे ये रिश्ता को समाज एक्सेप्ट करे या ना करे, डिवाइन ने इस रिश्ते को एक्सेप्ट किए हैं, डिवाइन ने ये रिश्ते के लिए हाँ बोले हैं। The hierophant मतलब क्या है कि अब आप दोनों को एक दूसरे को समझना है, एक दूसरे के नेगेटिविटी को समझ के आगे बढ़ना है, एक दूसरे को एक्सेप्ट करना है, एक दूसरे से सीखना है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक मैच्योर डिसीजंस लेना है। लाइक आपको अपना सोल वैल्यू को फॉलो करना है, ट्रेडिशन को फॉलो करना है। ट्रेडिशन मतलब लॉयल रह के रिलेशनशिप को बचाना है। जो ट्रेडिशनल रिलेशनशिप में हम लोग देखते हैं कि एक पर्सन लॉयली किसी के साथ मैरिड है, इस रिलेशनशिप में लॉयल्टी वापस आ रही है, इस रिलेशनशिप में वो मतलब एक ट्रेडिशन वापस आ रहे हैं। हो सकता है कि ये मॉडर्न डे का रिलेशनशिप हो, हो सकता है कि आप दोनों ही बहुत मॉडर्न हो, बट दोनों के सोच विचार एक ट्रेडिशनल सोच विचार है। तो मुझे ये लग रहा है कि आप दोनों जितना ज़्यादा अपने ट्रेडिशंस को फॉलो करोगे, जितना ज़्यादा आप एक दूसरे के फैमिली को रेस्पेक्ट करोगे, जितना ज़्यादा आप एक दूसरे को एक्सेप्ट करोगे, उतना ज़्यादा बेनिफिटेड आप दोनों रहोगे। मुझे ये लगता है कि एक रियूनियन मैरिज प्रेडिक्शंस ये Reading से आपको मिल रहा है। तो डेफिनेटली जो भी होगा हायर रिलेम के द्वारा ही ये चीज़ होगा। डिवाइन अगर आप दोनों को एक साथ लेके आ रहे हैं तो कोई आप दोनों को अलग नहीं रख सकता है। All the very best. आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा डिवाइन यूनियन एंड इस वीडियो को आप लोग शेयर कीजिएगा हैशटैग देके Maa Kali tarot Anirban. All the very best, bye bye, take care, good night. मैं कल मिलता हूँ। Happy Diwali in advance, bye bye.